हर हर महादेव, जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी दोस्तों? जैसा कि सभी जानते हैं, चार जुलाई यानी कि दिन मंगलवार से सावन माह का दिन प्रारंभ होने वाला है, सावन का महीना प्रारंभ होने वाला है। ऐसे में पूज्य गुरुदेव द्वारा बताया गया एक नियम बताने वाली हूँ जो आपको सावन महीने के पहले दिन से ही करना प्रारंभ कर देना है। यकीन मानिए, इस बार सावन का महीना दो महीने का पड़ने वाला है, तो ऐसे में अगर आपने ये नियम धारण कर लिया और सावन के महीने में इस नियम का पालन कर लिया तो आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूर्ण होने से कोई नहीं रोक सकता। स्वयं भगवान भोलेनाथ आपकी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए आएंगे और आपकी वो मनोकामना पूर्ण होकर ही रहेगी। दोस्तों ध्यान से सुनिए, करना क्या है आपको। आपको करना क्या है कि आपको सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जगना है। ध्यान रहे, सावन के महीने में एक गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है कि आपको सूर्य उदय होने के बाद नहीं जगना है, ब्रह्म मुहूर्त में जगना है। और जो सुहागिन स्त्रियां हैं उनको हरे रंग और लाल रंग की जो भी सामग्रियां हैं सुहाग की, वही सावन के महीने में पहननी है। साथ ही चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों या फिर जवान हों या औरतें हों, कोई भी इस नियम को धारण कर सकता है। नियम टूटना नहीं चाहिए। किसी कारण से अगर बीच में कोई परेशानी आती है तो दो या तीन दिन आप स्किप कर सकते हैं, फिर पुनः इस नियम को धारण करके आप इसका पालन करें। ये नियम आपको शिव जी की कृपा दिलाकर ही रहेगा। चाहे व्रत रखें ना रखें, कोई उपाय करें ना करें, बस एक नियम दो महीने यानी इस बार सावन उनसठ दिनों का है, लगभग दो महीने का है, तो आपको पूरे दो महीने इस नियम को अपना लेना है। फिर देखना आपके जीवन में क्या चमत्कार होता है। जो भी इच्छाएं होंगी वो पूर्ण होकर ही रहेंगी। आपको करना क्या है कि पहले दिन से ही एक सौ आठ की संख्या में चाहे चावल लें या फिर धतूरे लें या फिर फूल लें या फिर मखाने लें या फिर कोई अन्य सामग्री लें, बेल पत्र लें या फिर आप समी के पत्र लें, जो भी आपसे बन सके, या एक सौ आठ की संख्या में रुपए भी ले सकते हैं। तो आप इस नियम को धारण कर लें, यानी कि आप एक सौ आठ की संख्या में प्रत्येक सावन के महीने में प्रत्येक दिन भगवान भोलेनाथ की शिवलिंग पर आपको समर्पित करना है। गुरुजी कहते हैं जो भी आप भोलेनाथ पर समर्पित करेंगे वो आपको दुगना तिगुना चौगुना होकर के भगवान भोलेनाथ उसे वापस कर देंगे। आप एक सौ आठ चावल के दाने समर्पित करते हैं तो उसका कई गुना ज़्यादा आपको फल प्राप्त होगा। जो भी आप समर्पित करेंगे उसका लाख गुना आपको प्राप्त हो ही जाएगा। भगवान कुबेर भंडारी, कुबेर के जो देवता हैं उनके गुरु हैं, तो ऐसे में आप इनकी अगर पूजा अर्चना सही तरीके से सही नियम के साथ सावन के महीने में करते हैं, यानी संकल्प लेकर कि मैं प्रतिदिन चाहे कुछ भी हो जाए सुबह सुबह भोलेनाथ को 108 की संख्या में चावल समर्पित करूंगी, फूल समर्पित करूंगी, बेलपत्र समर्पित करूंगी। पर ध्यान रहे, पहले दिन जो भी आपको समर्पित करना है, चाहे चावल करें या कुछ भी करें, वही आपको पूरे सावन के महीने समर्पित करना है। और देखिए, जो लोग पैसे का नियम लेंगे ना, पैसा समर्पित करने का, जैसे 108 पैसे समर्पित करेंगे, तो वे एक गलती बिल्कुल ना करें कि पैसे शिवलिंग पर ही रखकर ना आए। कहीं गलती से अगर किसी ने वो पैसे ले लिए और कोई उन पैसों से शराब पी लेता है या किसी अन्य गलत कार्य में लगा देता है तो आपको उसका पाप भी लग सकता है। तो ऐसे में दोस्तों आपको ये गलती नहीं करनी। आपको करना क्या है कि आपको वहीं थोड़ी देर बैठ करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करके उन पैसों को वापस लाना है और किसी गुल्लक या थैली में एकत्रित करते जाना है। जैसे ही वो एकत्रित होकर यानी सावन का महीना समाप्त हो जाएगा तो लगभग 108 की जो संख्या है उससे आपके पूरे महीने में तीन या छः हजार रुपये के करीब रुपए बनेंगे, यानी एक महीने में तीन हजार लगभग करीब पैसे बन जाएंगे। तो दो, दो महीने में लगभग अंदाज़ा लगा लें कि छः हजार के करीब बन जाएंगे। तो आप उन पैसों से उसी मंदिर में कुछ भी, चाहे जलाधारी रखवा दें या फिर जो मूर्तियां हैं उनको वस्त्र पहना दें या फिर पुताई वगैरह किसी भी शुभ कार्य में उसी मंदिर में उन पैसों को लगा देते हैं, तो जितने पैसे आप खर्च करेंगे उसका कई करोड़ गुना आपको भगवान भोलेनाथ कुबेर भंडारी लौटा देंगे। यकीन मानिए, एक बार इस नियम को धारण करके देखना, आपके हर कार्य सफल हो जाएंगे। उम्मीद है बहुत ही अच्छे से आपको ये उपाय समझ आया होगा। देखिए, अगर आपको पूरा वीडियो देखने के बाद भी उपाय समझ नहीं आया तो फिर से मैं एक बार शॉर्ट में आपको बता देती हूँ कि आपको करना क्या है कि आपको 108 की संख्या में फूल, बेलपत्र, समी, समी के पत्र, धतूरा, चाहे कुछ भी ले लें और उनको 108 की संख्या में भगवान भोलेनाथ पर समर्पित करना प्रारंभ कर दें पहले दिन से ही। जो इच्छा है उसी इच्छा को बोलते हुए। अगर आप इस वीडियो को दो दिन चार दिन बाद भी देख रहे हैं तो तब जागो तभी सवेरा, गुरुजी कहते हैं जब भी देखें उसी दिन से आप प्रारंभ कर देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, परंतु आपको ये नियम अवश्य ही बना लेना है। उम्मीद है बहुत अच्छे से अब आपको समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव का अवश्य नाम लिखा करें।